ये 26 पार्टियां इसमें एक ही हैं और आज AHCC anti Hindu coordination committee में सभी एक स्वर में हिंदुओं के खिलाफ बोलने वाले हैं। उद्धव ठाकरे जी के स्टेटमेंट से भी it's clear from his statement, उससे भी बात स्पष्ट होता है। वो कहते हैं कि मंदिर जब बन जाएगा और जो हिंदू ट्रेन में बैठ के भगवान राम के दर्शन के लिए जाएंगे तो गोधरा जैसा कांड हो सकता है। मतलब हिंदुओं को जलाया जा सकता है, तड़पा के मारा जा सकता है। इससे घृणक वाक्य और क्या हो सकता है? हम भगवान राम का दर्शन करने जाएंगे, भव्य राम मंदिर बन रहा है और आप कहेंगे कि गोधरा हो सकता है, और आम आदमी पार्टी उसका समर्थन कर रही है कि उद्धव जी बहुत बड़े नेता हैं, कुछ कह रहे हैं तो सोच समझ कर कह रहे हैं, गोधरा हो सकता है। अरविंद केजरीवाल जी, क्यों आप तो बड़ा ढोंग रचाते हैं कि मैं तीर्थ यात्रा पे लोगों को भेज रहा हूं। आप तो राम मंदिर के विषय में क्रेडिट स्टीलिंग का प्रयास भी कर रहे थे, क्रेडिट लेने की कोशिश भी कर रहे थे, और आज आपके प्रवक्ता और आपके मंत्री कह रहे हैं कि उद्धव जी ठीक कह रहे हैं, अगर ट्रेन में बैठ के हिंदू जाएंगे देखने के लिए भगवान श्री राम को aayodhya में तो गोधरा हो सकता है। उद्धव जी का समर्थन कर रहे हैं। समाजवादी पार्टी कह रही है रामचरितमानस को पढ़ना नहीं चाहिए। जिस प्रकार के घृणक शब्दों का प्रयोग श्री रामचरितमानस के लिए उपयोग कर रही है समाजवादी पार्टी, ना कहे तो भला, जिह्वा पे नहीं आ सकता है। और आज सुबह से समाजवादी पार्टी ने press confrence करके राम मंदिर के खिलाफ स्टेटमेंट दिया है, हिंदुत्व के खिलाफ आज बयान जारी किया है कि राम मंदिर नहीं बनना चाहिए। आरजेडी तिलक लगाने वालों से देश को बर्बाद कर दिया है, यह स्टेटमेंट पढ़ रहा हूं। कल का स्टेटमेंट है उनके एक बहुत बड़े कद्दावर नेता का कि इस देश को यदि किसी ने बर्बाद किया है तो तिलक लगाने वालों ने बर्बाद किया है। आप और हम जब एग्जाम लिखने जाते हैं, आप और हम और हमारे बच्चे जब परीक्षा लिखने जाते हैं तो हमारी माएं हमारे ललाट पर विजयी भव करके तिलक लगाती हैं। हजारों वर्षों से सैनिकों की पत्नियों ने तिलक लगाया है। हजारों वर्षों से ईश्वर को याद करते हुए हमारे बुजुर्गों ने हमारे ललाट पर तिलक लगाया है। हमने इस देश को बर्बाद किया है। राखी जब बांधा जाता है तो बहन अपने भाई के सर पे तिलक लगाती है। क्या भाई देश को बर्बाद कर देता है? क्या भाई बहन को बर्बाद कर देता है? तिलक लगाने वालों ने देश को बर्बाद किया है। आम आदमी पार्टी, आप सोच के देखिए, ये वही पार्टी है अरविंद केजरीवाल जी ने ट्वीट किया था, स्वस्तिक चिन्ह के पीछे एक व्यक्ति झाड़ू लेके पड़ा हुआ था, इस देश से स्वस्तिक चिन्ह को मिटाना है। ये अरविंद केजरीवाल जी का नारा था, देश से स्वस्तिक चिन्ह को मिटाना है। एक स्वस्तिक चिन्ह मिटाना चाहता है, एक राम मंदिर नहीं बनने देना चाहता है, एक चाहता है कि राम मंदिर बन जाए तो वहां गोधरा हो जाना है, एक चाहता है कि हिंदू धर्म का लोप हो जाना है। तो ये जो एंटी हिंदू कोऑर्डिनेशन कमेटी की आज बैठक हो रही है वो किस लिए हो रही है? और आज मैं बहुत स्पष्ट शब्दों में कहना चाहता हूं, ये कब से हो रहा है? जब से एंटोनियो माइनो इस देश में आई हैं, एक साजिश के अंतर्गत इस देश में हिंदू विरोधी गतिविधि चल रहा है, by the design of Antonio Maino. एक बहुत प्रसिद्ध लेखिका होती थी पहले, उन्होंने लिखा था एक पुस्तिका, एक नॉवेल लिखा है, murder she wrote, murder she wrote, Agatha Christie, murder she wrote. और आज मैं यहां दावे के साथ कह सकता हूं, सोनिया गांधी जी ने भी, she has written a book, she has written a controversy, and this book, this controversy that she has written clandestinely, nefariously, is murder of Hinduism, she wrote. Murder of Hinduism in the land of Sanatana. इस भूमि में हिंदुत्व को किस प्रकार समाप्त कर दिया जाए, तभी तो, तभी तो सोनिया जी के कहने पर राम के अस्तित्व पर सुप्रीम कोर्ट पे सवाल उठाया जाता है। तभी तो सोनिया जी के कहने पर विदेश की भूमि में उनके पुत्र राहुल गांधी जाकर कहते हैं कि आईएसआईएस और हिंदुत्व के बीच में किसी प्रकार का फर्क नहीं है। तभी तो उनके कहने पर राहुल गांधी कहते हैं कि सिम्मी से बड़ा खतरा हिंदुइज्म है। ये ऐसे ही हो रहा है क्या? She has written this controversy, Murder of Hinduism by Antonio Maino. मगर मैं भी आज कहना चाहता हूं, हम भी आज कहना चाहते हैं, लाख कोशिश कर ले सोनिया गांधी, लाख कोशिश कर ले सोनिया गांधी, हिंदू धर्म का न कभी बाल बांका हुआ था, न कभी बाल बांका होगा और न कभी हिंदू धर्म मिटेगा। वो शाश्वत था, वो सनातन था, वो सत्य था, वो सत्य रहेगा, सत्य है और भविष्य में भी अविरल गंगा की तरह बहने वाली धर्म का नाम, बहने वाले सत्य का नाम हिंदुत्व है, हिंदू है, उसे कोई नहीं मिटा सकता। सत्यम शिवम सुंदरम, वो सत्य है, वो सुंदर है, वो शिव है।
हिम्मत किसकी जो शिव को मिटा दे, हिम्मत किसकी जो सत्य को मिटा दे, हिम्मत किसकी जो सनातन को मिटा दे। कण कण में यहां सनातनी है, कण कण में यहां शंकर है। और हम सब जब भी भी सनातन के ऊपर आक्रमण होता है, जब भी भी हिंदू धर्म के ऊपर आक्रमण होता है, शिवाजी खड़े होते हैं। और आज लोकतांत्रिक रूप से प्रत्येक हिंदुस्तानी छत्रपति शिवाजी बन के खड़ा होगा और हिंदुस्तान में सनातन की रक्षा के लिए लोकतांत्रिक मत का प्रयोग करके किसी भी कीमत पे ये एंटी हिंदू कोऑर्डिनेशन कमेटी की जो चेष्टा है कि हिंदुइज्म को मिटा दिया जाए, यह लोकतांत्रिक रूप से संभव नहीं होने देगा। आज भारतीय जनता पार्टी इसका ऐलान करती है कि हम सब एक हैं, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, यही देश के माटी को, यही देश के संस्थान को, यही देश के संस्कृति को बचाने का काम करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
Zee News.